I love you.
तो आज के इस वीडियो में हम आपको हिंदी ओल्ड सॉन्ग के साथ वीडियो एडिट करना सिखाने वाले। ज़्यादा ओल्ड सॉन्ग नहीं, बिल्कुल नया सॉन्ग है, billo bag billiyan ki kardi, वो तो हमको ही नहीं पता है, बट उसी सॉन्ग के साथ हम आपको वीडियो एडिट करना सिखाने वाले हैं। आप अपने फ़ोटो को ऐड करके ऐसा वीडियो कैसे बनाएंगे, चलिए शुरू करते हैं। कंप्लीट हम इस वीडियो में आपको सिखाएंगे, तो बिना वीडियो को स्किप किए आप कंप्लीट ज़रूर से देखना। आप अपने फ़ोटो को लगाकर ऐसा स्टेटस वीडियो आप बना सकते हैं और काफ़ी कुछ आपको सीखने को और जानने को मिलेगा, जिसके लिए आप वीडियो को कंटिन्यू ज़रूर से देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा प्रोजेक्ट का, आप क्लिक करके इंपोर्ट कर लेना, डाउनलोड कर लेना alight motion में। अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं, ओके। नहीं तो आप हमें इंस्टाग्राम पर स्क्रीनशॉट लेकर बता सकते हैं। हमारे इंस्टाग्राम का यूज़र नेम है A S R Banna seven seven three. यहाँ पर आप alight motion एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैं जो प्रोजेक्ट है वो आपको दे दूंगा। मैं प्रोजेक्ट पे क्लिक करता हूँ। ये दो प्रोजेक्ट आपको मैं दूंगा, जो कि बीट वाला मिलेगा और सेकंड आपको सेक इफेक्ट वाला मिलेगा। इससे यहाँ पर आप बीट सॉरी बीट वाले प्रोजेक्ट को आप ओपन करेंगे तो ये कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा। यहाँ पर जो भी लेयर बंद है आप उसे इस तरीके से ऑन करेंगे, वो लेयर कुछ इस तरीके से यहाँ पर आ जाएगी। नीचे हमारी यहाँ पर वाइट लेयर है, इस पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर ब्लेंडिंग एंड ओपेसिटी पे क्लिक करके इसको सौ परसेंट कर लेना है। ओके, ये यहाँ पर दिखने लगेगी। उसके बाद सेकंड यहाँ पर एक छब्बीस पे आएंगे, प्लस पे क्लिक करके मीडिया वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको फ़ोटो को सिलेक्ट करना होगा, एक्ट्रेस के फ़ोटो को। यहाँ पर आप सभी अपने फ़ोटो भी ऐड कर सकते हैं, अगर आप चाहें तो एक्ट्रेस के फ़ोटो भी ऐड कर सकते हैं, साथ में आपके फ़ोटो भी ऐड कर सकते हैं। ये फ़ोटो मैं यूज करने वाला हूँ। सभी फ़ोटो आपको मिलेंगे टेलीग्राम पर, तो जाइए वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डायरेक्ट आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपने मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर से ज्वाइन कर लेना। यहाँ पर आपको फ़ोटो पे क्लिक करना है, उसके बाद थ्री लाइन पे क्लिक करके फिल कंपोजिशन एरिया करेंगे। अगले वाली बीट पे आप जाएंगे, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप अगली बीट पे चले जाएंगे और यहाँ से यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो जो ज़्यादा साइज का फोटो इसको आप यहाँ से कट कर लेंगे। वापस प्लस पर क्लिक करके मीडिया पे क्लिक करेंगे, सेकंड फोटो को लेंगे और इस तरीके से फोटो की साइज को फुल भी आप कर सकते हैं और यहाँ पर आप थ्री लाइन पे क्लिक करके फिल कंपोजिशन एरिया भी कर सकते हैं कैसे भी। अगले वाली बीट पे जाएंगे, ज़्यादा फोटो को हटाएंगे, फोटो पे क्लिक करके आगे आ जाना है। वापस प्लस पे क्लिक करना है, मीडिया पे क्लिक करना है, फोटो को सेलेक्ट करना है, थ्री लाइन पे क्लिक करना है, फिल कंपोजिशन एरिया पर क्लिक करना है। अगले वाली बीट पे जाएंगे, ज़्यादा फोटो को हटाएंगे, फोटो पे क्लिक करके आगे आ जाना है। वापस प्लस पे क्लिक करना है, मीडिया पे क्लिक करना है, फोटो को सिलेक्ट करना है, थ्री लाइन पे क्लिक करना है, फिल कंपोजिशन एरिया पर क्लिक करना है, अगले वाले बीट पे जाएंगे, ज़्यादा फोटो को यहाँ से आप हटा देंगे। इसी तरीके से आपको ख-, यहाँ पर करना है। तो यहाँ से लेकर आपको कंप्लीट यहाँ तक फ़ोटो को ऐड कर लेना है। उसके बाद इसको यहाँ से छोड़ देंगे, वापस या आप यहाँ पर आ जाएंगे 16:45 पर, यहाँ पर एक फ़ोटो ऐड करेंगे और वापस यहाँ से लेकर लास्ट तक आपको कंप्लीट फ़ोटो को ऐड कर देना है, यानी यहाँ से लेकर लास्ट तक फ़ोटो को कंप्लीट ऐड कर देंगे। तो हम क्या करते हैं, फ़ोटो को स्टेप बाय स्टेप फटाफट ऐड कर लेते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे हमने सभी फ़ोटो को कंप्लीट ऐड कर लिया है। सभी फ़ोटो कंप्लीट ऐड हो जाने के बाद आपको क्या करना है, इन फ़ोटो पर अलग-अलग इफेक्ट को पेस्ट करना होगा। उससे पहले आप ऊपर से आगे आएंगे, सेक इफेक्ट वाले प्रोजेक्ट को ओपन करेंगे। ऊपर आपको दो लेयर मिलेगी बंद है, इन दोनों को चालू करना है। उसके बाद दबा कर रखना ग्रुप को और इमेज लेयर को सेलेक्ट करना है, बीच में क्लिक करना है, कॉपी टू लेयर पे क्लिक करके आगे आ जाएंगे और यहाँ पर आपको बीट वाले प्रोजेक्ट को ओपन कर लेना है। अब आपको सिंपल से यहाँ पर आ जाना है 12:05 पर, उसके बाद बीच में क्लिक करेंगे, पेस्ट टू लेयर पर क्लिक करेंगे, दोनों लेयर आपकी पेस्ट हो जाएगी। नीचे जो ग्रुप है इस ग्रुप पे क्लिक करना है, यहाँ पर आपको एडिट ग्रुप पे क्लिक करना है, सबसे ऊपर वाले लेयर पे क्लिक करना है, इफेक्ट पे क्लिक करना है, सभी इफेक्ट को स्टेप बाय स्टेप करके चालू करेंगे और आपको थ्री लाइन पे क्लिक करके कॉपी इफेक्ट कर लेना है। बाकी जो हमारी लेयर है उस पर आपको क्लिक करके इफेक्ट को स्टेप बाय स्टेप सभी पर इस तरीके से पेस्ट कर देना है। तो फाइनली हमारी इफेक्ट कुछ इस तरीके से यहाँ पर पेस्ट हो चुकी है। ठीक है, ये पेस्ट होने के बाद आपको आगे आ जाना है। यहाँ पर आप देखेंगे तो हमारी इफेक्ट कुछ इस तरीके से यहाँ पर आ जाएगी। अब आपको क्या करना होगा, यहाँ पर जो इमेज लेयर है इसमें आपको फ़ोटो ऐड करना होगा। तो यहाँ पर हम बाद में बताएंगे, उससे पहले आपको यहाँ पर कुछ लिरिक्स को लिखना होगा। यहाँ पर लिखा टेक्स्ट, सबसे आगे आएंगे और यहाँ पर जो नीचे वाइट लेयर है ना, इसके अंदर आप फोटो ऐड कर लेते हैं। तो आपको यहाँ से बैक बटन पे क्लिक करके ऊपर से आगे आना है, उसके बाद प्लस पे क्लिक करके मीडिया एस और यहाँ पर आपको नाइन इंटू सोलह की साइज़ को लेके क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देना है। प्लस पे क्लिक करके मीडिया पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आपको आ, क्या करना है, दो फोटो को सेव कर लेना है जिनकी साइज नाइन इंटू सोलह में होनी चाहिए। फोटो को लेंगे तो लाइन पे क्लिक करके फिल कंपोजिशन एरिया कर देंगे। उसके बाद ऊपर आपको सेटिंग के पास वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, करंट फेमस पीएनजी को सेलेक्ट करके एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको सेव पर क्लिक करके ऊपर से आगे आ जाना है और यहाँ पर आप सबसे पहले बीट के प्रोजेक्ट को ओपन कर लेंगे। नीचे जाएंगे, यहाँ पर व्हाइट लेयर पे क्लिक करना है, कलर एंड फिल पे क्लिक करके स्टार वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। ऊपर आपको डाउनलोड के फोल्डर पे क्लिक करना है, alight motion के फोल्डर में जाएंगे और उसी फोटो को लेंगे, प्लस पे क्लिक कर देंगे। तो फाइनली जो फोटो है वो हमारा यहाँ पर इस तरीके से ऐड हो जाएगा। और यहाँ पर जो लिरिक्स है इस पर क्लिक करना है, इफेक्ट पे क्लिक करना है, ये इन दोनों इफेक्ट को ऑन करना है और थ्री लाइन पे क्लिक करके कॉपी करना है। सेकंड लिरिक्स पे क्लिक करना है, यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है। उसके बाद आगे जाना है, यहाँ पर जो हमने इफेक्ट पेस्ट की है उस इमेज लेयर पे यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद कलर एंड फिल वाले ऑप्शन पे क्लिक करके स्टार पे क्लिक करेंगे, फोटो लेंगे नाइन इंटू सोलह साइज का और आपको प्लस पे क्लिक कर देना है। फोटो फाइनली हमारा ऐड हो जाएगा। ओके, अब आपको क्या करना है, यहाँ पर टेक्स्ट ऐड करने के लिए सबसे आगे आएंगे और यहाँ पर इमेज लेयर को सेलेक्ट करना है, टेक्स्ट को भी सेलेक्ट करना है, बीच में क्लिक करना है, कॉपी टू लेयर करेंगे, ऊपर से क्लोज कर देंगे। अब आपको यहाँ पर आ जाना है, जहाँ पर टेक्स्ट लिखा हुआ है यहाँ पर आएंगे पंद्रह तेरह पर, बीच में क्लिक करना है, पेस्ट टू लेयर पे क्लिक करना है। इस इमेज लेयर की साइज को आपको यहाँ पर आपको टेक्स्ट लेयर पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आप आएंगे साइज पर, आपको यहाँ पर स्पीड का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो इस टेक्स्ट की जो साइज वहाँ तक हो जाएगी। और नीचे इमेज लेयर पे क्लिक करना है, स्पीड के ऑप्शन पे क्लिक करना है, इसकी साइज को भी फिक्स कर लेना है। अगर आपको फोटो दूसरा ऐड चेंज करना चाहते हैं तो आप क्लिक करेंगे कलर एंड फिल से, यहाँ से आप कोई दूसरा फोटो लेके प्लस पे क्लिक कर देंगे, चेंज हो जाएगा। यहाँ पर let's go लिखा है, इस पर क्लिक करना है, एडिट टेक्स्ट पे क्लिक करना है, यहाँ पर आप लिख देंगे I love you और ये हम लिख देते हैं ओके। उसके बाद हम इसको नीचे ले लेंगे। ये वाला फ़ॉन्ट मैं आपको दे दूंगा, अगर ना दे पाऊँ तो आप यहाँ पर कोई भी एक अच्छा सा फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर लेना, काफ़ी सारे फ़ॉन्ट ऑलरेडी आपको alight motion में मिल जाएंगे। ये आपका काम कंप्लीट है ओके। यहाँ पर भी हमने कंप्लीट कर लिया। अब आपको क्या करना है, इन फोटो पर इफेक्ट ऐड करने के लिए आपको आगे आ जाना है। यहाँ पर ओपन कर लेंगे Shake Effect के प्रोजेक्ट को, नीचे जाएंगे, फर्स्ट वाले फोटो मिलेगा, इस पर क्लिक करना है, इफेक्ट पे क्लिक करके कॉपी कर लेना है। बाहर आएंगे, बीट वाले प्रोजेक्ट को ओपन कर लेंगे। यहाँ पर जो आपको फर्स्ट वाला फोटो इस पर क्लिक करना है, इफेक्ट पे क्लिक करके पेस्ट करना है। सेकंड फोटो को छोड़ देंगे, तीसरे फोटो को वापस क्लिक करना है, इफेक्ट पे क्लिक करके पेस्ट कर देना है। यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक जो भी फोटो है इन सभी फोटो पर एक फोटो पर इफेक्ट को डाल देना है, दूसरे को छोड़ देना है। जैसे इस पर डाल दिया, इसको छोड़ देंगे, इस पर डाल दिया, वापस इसको छोड़ देंगे और इस पर डाल देना है, वापस आगे वाले को छोड़ देना है। यानी कि एक को छोड़ देना है, दूसरे पर डाल देना है। यहाँ तक डालने के बाद आगे आ जाएंगे, ओपन कर लेंगे Shake Effect के प्रोजेक्ट को। सेकंड फोटो पे क्लिक करना है, इफेक्ट पे क्लिक करके आप इसे कॉपी करेंगे, बाहर आएंगे, बीट वाले प्रोजेक्ट को ओपन करेंगे। उसके बाद ओपन करेंगे वापस वहीं पर जो भी हमने एक एक फ़ोटो छोड़ दिया था, जैसे इस पे डाल दिया, इसको छोड़ दिया था, इस वाले फोटो पे क्लिक करना है, इफेक्ट पे क्लिक करके पेस्ट कर देना है। जो भी हमने एक एक फोटो, जो इफेक्ट का फोटो छोड़ दिया था उन सभी पर यही इफेक्ट डालेंगे तो कुछ इस तरीके से आपकी इफेक्ट लग जाएगी। तो आपको यहाँ से यहाँ तक इस तरीके से पेस्ट कर देना है जो भी आपने एक एक फ़ोटो को छोड़ दिया था ओके। उसके बाद आगे आएंगे, ओपन करेंगे Shake Effect के प्रोजेक्ट को, तीसरा फोटो मिलेगा ये वाला, इस पर क्लिक करके इफेक्ट पे क्लिक करके कॉपी करेंगे, आगे आएंगे, बीट वाले प्रोजेक्ट को ओपन करेंगे। अब आप सिंपल से यहाँ पर आ जाएंगे, यहाँ पर आप सोलह पैंतालीस पर, यहाँ पर हमारा एक फ़ोटो रहेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर इस इफेक्ट को पेस्ट कर देंगे। आगे आप देखेंगे तो डबल बीट है, आगे जो फोटो है इन पर इस इफेक्ट का यूज नहीं करना है, आपको आगे आ जाना है। Shake Effect के प्रोजेक्ट को ओपन करके लास्ट में जाएंगे और लास्ट वाले फोटो पे क्लिक करके इफेक्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप कॉपी इफेक्ट करेंगे, आगे आएंगे, बीट वाले प्रोजेक्ट को ओपन करेंगे। अब आपको क्या करना है, सिंपल से ये जो डबल बीट है यहाँ पर आएंगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे, फर्स्ट वाले फोटो पे यहाँ पर आपको क्लिक करके इफेक्ट पे क्लिक करके पेस्ट करना है। यहाँ से लेकर लास्ट तक जो फोटो है इन सभी पर ऐसे ही इफेक्ट को पेस्ट कर देंगे, आपका पूरा वीडियो बन जाएगा। इसको गैलरी में सेव करने के लिए पर आपको सेटिंग के पास वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, वीडियो को सेलेक्ट।